हेलो एवरीवन, तो गाइस आप सबका स्वागत है आपके चैनल फॉर you recipes में। और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ कंडेंस मिल्क की पर स्पेशल रेसिपी। अब आप कहोगे स्पेशल बताओ इसमें क्या है। देखो, कंडेंस मिल्क बिना बेकिंग सोडे के आपने कभी नहीं देखा होगा। बिना बेकिंग सोडे के हम इसको बनाने वाले हैं। मज़ा आ गया बात का। और दूसरी चीज़, हमें इसे घंटों नहीं चलाना है कि बैठ के आधा घंटा, चालीस मिनट, पैंतालीस मिनट इसको चलाना पड़ रहा है, मेहनत करनी पड़ रही है। और तीसरी सबसे बड़ी चीज़, अब आप कहोगे कि यार बिना बेकिंग सोडे के तो ये बोलते हैं कि इसका रंग नहीं आएगा अच्छा, या इसमें फिर गुठलियाँ पड़ जाएंगी। इतना धांसू बनने वाला है ना बिना बेकिंग सोडे के भी, क्योंकि मैंने एक ऐसी चीज़, ऐसा जुगाड़ आपके लिए फिट किया है कि आपको चिंता करने की ज़रूरत ही नहीं है। आप देख सकते हैं कि ये कितना भयंकर बना है बिना गुठली के, बिल्कुल मार्केट वाला। और सोचो बाज़ार में मिलता है ये 120, 125 की एक कैन आती है, घर में आप 25-30 रुपए में इसको बना के तैयार कर सकते हो। तो इससे बढ़िया बात क्या हो सकती है। चलो फटाफट आ जाओ, शुरू करते हैं इस प्यारी सी रेसिपी को बनाना। तो यहाँ पे मैंने ले ली एक भारी तले की कढ़ाई, जिससे कि जो आपका दूध है वो नीचे ना लगे, इस चीज़ का ध्यान रखना। और दो कप हम इसमें लेंगे दूध, जो कि वज़न से आधा लीटर दूध। आप टोंड लो, फुल फैट मिल्क लो, कोई भी लो, गाय का लो, भैंस का दूध लो, बस एक चीज़ का ध्यान रखना है, आपको उसको छान के लेना है, जिससे कि आपका जो कंडेंस मिल्क है वो बहुत ही बढ़िया परफेक्ट बने। ऐसा ना उसमें मलाई रह जाए या लच्छेदार सा बने, वो हम नहीं चाहते हैं यहाँ पे। तो जिस कप से मैंने दूध नापा है उसी कप के नाप से मैंने आधा कप चीनी डाल दी, और इसी कप के नाप से मैंने इसका चौथा हिस्सा चीनी डाल दी, यानी कि पौना कप हमने इसमें चीनी डाल दी है। वैसे जो ये रेसिपी है इसमें एक कप चीनी डाली जाती है, पर मैंने ऐसा कुछ करने की कोशिश की है कि चीनी भी कम लगे और आपका जो कंडेंस मिल्क है वो भी बिल्कुल परफेक्ट बने कलर में भी। अब मैंने गैस इसकी शुरू की है, मतलब ऑन की है, और गैस है हमारे मीडियम पे, यानी कि मध्यम आंच पे हम इसको लगातार चलाते हुए पकाएंगे। और अपने शैतानी दिमाग को थोड़ा शांत रखते हुए इसको पकाना, ये मत सोचना कि यार फटाफट कंप्लीट करते हैं और गैस को थोड़ी तेज़ कर देते हैं, ऐसा मत करना। ऐसा करने से क्या होगा कि जो कंडेंस मिल्क है, जो मतलब ये दूध और चीनी का मिश्रण है, वो दाने बनाने शुरू कर देगा। हम वो नहीं चाहते हैं, और हम इस रेसिपी में बेकिंग सोडा भी इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, तो वो झंझट लेना ही नहीं है हमें। अब आप यहाँ पे देखोगे जैसे जैसे चीनी इसमें घुलती जाएगी, इसका हल्का हल्का सा रंग भी चेंज होता जाएगा और उसके ऊपर सफ़ेद सफ़ेद से झाग आने शुरू हो जाएंगे। तो ये क्या होता है, जो चीनी होती है, चीनी घुलने के बाद में उसकी चीनी की गंदगी ऊपर आ जाती है, तो इसी वजह से ऐसा होता है। और अब हमें इसको चलाते हुए हो गई है पंद्रह मिनट और आपका काम हो गया यहाँ पे ख़त्म। गैस को कर दो बिल्कुल कम, ये देखो है ना बिल्कुल कम। अगर आपकी गैस ऐसी हो कि बिल्कुल उसके प्राण निकल चुके हों और वो बहुत ही कम चलती है उससे भी ज़्यादा, तो हल्की सी ज़्यादा कर देना, जिससे कि वो कम से कम कढ़ाई को छूती रहे। तो सोचो सिर्फ पंद्रह मिनट आपको उसको चलाना पड़ा है, और उसको चलाना थोड़े ना कहते हैं, कढ़ाई में चलाने का मतलब होता है जो ये हम कर रहे हैं ना अभी, चमचे से लेके चारों तरफ से इसको हटा रहे हैं, चला रहे हैं, वो होती है मेहनत। उसमें तो हमें कुछ भी नहीं करना पड़ा, एक ही जगह हम उसको चला रहे थे चमचे को। आपको ये जो सफ़ेद सा झाग आ रहा है, जो गंदगी है, कटोरी में पानी लेना है और इस तरीके से हटा देना है। और मोबाइल में या फिर अपने घड़ी में अलार्म भरो 20 मिनट का, और 20 मिनट अब बाद हम इसको देखेंगे। तो इसको पकाते पकाते हो गई है 20 मिनट लो फ्लेम पे, यानी कि जब से हमने गैस को कम किया है तब से अब तक इसको 20 मिनट हो गई है पकाते हुए। तो इसकी ये जो गंदगी है इसको निकाल लेंगे और बस आगे हमें इसकी जो गंदगी है उसको निकालने की ज़रूरत नहीं है। 10 मिनट का फिर से आप इसमें अलार्म भरो, इसमें नहीं मतलब अपने मोबाइल में अलार्म भरो। तो अब ये हो गई है हमारी 10 मिनट, और 10 मिनट बाद यानी कि टोटल हमें इसको लो फ्लेम पे पकाते हुए हो गया आधा घंटा। और जब आधा घंटा हो जाएगा तो आपको जो ये झाग है ये कुछ इस तरीके के नज़र आएंगे, आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि ये गाढ़ा होना शुरू हो गया है। आप इस तरीके से इसको चेक कर सकते हैं, ये देखो इस तरीके का तार सा बनना इसमें शुरू हो जाएगा। और इस टाइम पे मैंने गैस कर दी है बंद। तो शुरुआत में हमने कितनी देर पकाया था इसको, 15 मिनट पकाया था मीडियम आंच पे। उसके बाद में हमने 30 मिनट के लिए इसको बिल्कुल कम आंच पे पकाया है। तो अब हमें क्या करना है, जो साइड में जो किनारों पे हमारा कंडेंस मिल्क लगा हुआ है इसको आपको कुछ इस तरीके से हटाना है। बिल्कुल भी आपको चमचे से इसको खुरचना नहीं है, सिर्फ चमचे के पीछे वाले हिस्से से इस तरीके से दबाते हुए आपको कंडेंस मिल्क में मिलाना है। वरना क्या होगा, जो आपका कंडेंस मिल्क है वो स्मूथ नहीं बनेगा, मतलब चिकना चिकना नहीं बनेगा, उसमें बीच में गुठलियाँ आएंगी। तो अभी ये गर्म है, इसको थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। पर अभी मैं आपको ये दिखाऊंगी कि आप बीच बीच में देख सकते हैं कि आपको लगेगा कि यार इसमें तो गुठलियाँ गुठलियाँ सी लग रही हैं। ये बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं हैं। ये क्या है, क्योंकि हमने कंडेंस मिल्क को 30 मिनट बिना छुए पकाया है, तो उस वजह से क्या होता है कि थोड़े थोड़े तो थोड़े थोड़े से उसके अंदर एक तरह से कण बन जाते हैं। तो जैसे ही आप इसको सिर्फ 30 सेकंड के लिए यानी कि आधा मिनट के लिए इस तरीके से इसकी मरम्मत करोगे, यानी कि इसको अच्छे से मिलाओगे, तो उससे क्या होगा कि वो बिल्कुल डिज़ोल्व हो जाते हैं, मतलब इसके अंदर घुल जाते हैं। तो मैं भी आपको दिखाऊंगी, ये देखो। अब बताओ ज़रा यहाँ पे आपको एक भी इसके अंदर कण दिख रहा है क्या? बिल्कुल प्लेन स्मूथ जिसे कहते हैं। तो मैं इसको थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देती हूँ और फिर आपको उसका जलवा दिखाती हूँ कि कितना मस्त बना है बिना बेकिंग सोडा के। पर ये देखो यहाँ पे जैसे मैं इसको निकाल रही हूँ, बिल्कुल भी खुरचना नहीं है आपको। जब भी आप इसको किसी बर्तन में रखें, आप एक काम कर सकते हैं, हाथों को अच्छी तरीके से धो और इस तरीके से जो उंगली है उससे निकालोगे तो वो खुरचन नहीं निकलेगी। जो मुलायम हिस्सा होगा, जो स्मूथ पार्ट होगा, सिर्फ वो ही निकलेगा कढ़ाई से। आप चाहे तो इसको खा भी सकते हैं, आपकी श्रद्धा के ऊपर है।
तो ये एक कप से थोड़ा सा कम हमारा कंडेंस मिल्क बन के तैयार हो गया। अगर आपको कभी ये लगे कि आपका जो कंडेंस मिल्क बन के तैयार हुआ है वो थोड़ा सा पतला लग रहा है तो उसको थोड़ा सा और पका लो। अगर लग रहा है कि गाढ़ा हो गया है तो उसमें थोड़ा सा पानी डालो और उसको थोड़ा सा पका लो, बस। तो अब मैंने क्या किया था, इसको थोड़ी देर के लिए, आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था और उसके बाद देखो कि इसकी क्या हालत है। इसकी हालत का तो पता नहीं, पर मेरी हालत बहुत ख़राब है इसको देख के। मैंने जैसे ही इसको बनाया तुरंत खाने के लिए बैठ गई थी मैं। इतना बेहतरीन है, आप देख सकते हो उसके अंदर एक भी दाना नहीं है। आपको इसके अंदर बुलबुले ज़रूर दिखाई दे सकते हैं, पर ये बिल्कुल स्मूथ, बिल्कुल चिकना जिसे कंडेंस मिल्क कहते हैं ना, और वो भी बिना बेकिंग सोडा की इतनी बेहतरीन कंडेंस मिल्क की रेसिपी आपको कहीं नहीं मिलने वाली है। तो इसको ज़रूर ट्राई करना और बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको रेसिपी पसंद आती है अपने प्यारे से कमेंट करना, वीडियो को लाइक करना, और अगर नहीं पसंद आती है तो कोई बात नहीं है, आप वीडियो को डिसलाइक भी कर सकते हैं, पर कमेंट करके ये ज़रूर बताना कि आपको वीडियो में क्या पसंद आया और क्या पसंद नहीं आया। तो इन्जॉय कीजिए बहुत ही प्यारी सी टेस्टी सी recipe. Till then take care, enjoy and bye bye.